Welcome to Inspire Physics classes friends. आज हम आपके लिए लेकर के आ गए हैं फिजिक्स के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। दोस्तों आपको पता होगा कि जो NDA फर्स्ट एवं सेकंड के एडमिट कार्ड हैं वो 10 अगस्त को रिलीज़ कर दिए गए हैं और दोस्तों उनकी जो एग्ज़ाम है NDA की वो 6 सितंबर को होनी है। दोस्तों जो हमारी NDA की एग्ज़ाम है वो सेंट्रल लेवल पर लॉकडाउन के बाद पहली एग्ज़ाम है जो 6 सितंबर को कंडक्ट होने वाली है। दोस्तों यदि NDA की ही एग्ज़ाम 6 सितंबर को कंडक्ट हो सकती है तो फुल चांस बनते हैं कि आपकी जो Airforce की एग्ज़ाम है वो भी सितंबर के अंदर ही कंडक्ट करवाई जा सकती है। तो दोस्तों अब आप नॉर्मल रूप से देखते हैं तो आपके NDA के लिए 25 दिन बचते हैं आज से, और जो हमारी Airforce है उसके लिए आप 30 से 35 दिन मान सकते हैं। तो दोस्तों ये दिन यानी बहुत ही कम है आपके लिए, एग्ज़ाम के लिए बहुत ही कम समय बचा है। तो इस समय में आप जो आप तैयारी करोगे दोस्तों वही तैयारी आपको काम आएगी आपकी एग्ज़ाम के समय। अब इस समय जो तैयारी करोगे वो भी हेल्पफुल होगी। दोस्तों यदि आपने लॉकडाउन के अंदर इतनी खास तैयारी नहीं की है तो इस समय में जो तैयारी दोस्तों आप फुल स्पीड से तैयारी करो, यही तैयारी आपको काम आएगी। और दोस्तों मैं आपके लिए इसी समय में ऐसे ही यानी प्रीवियस एग्जामों में पूछे हुए क्वेश्चन प्रोवाइड कराता हूँ। और दोस्तों मैंने इससे पहले भी यानी बहुत से क्वेश्चन यानी ऐसे ऐसे क्वेश्चनों की वीडियो अपलोड कर दी हैं। हमने 28 प्रैक्टिस सेट एवं सौ हंड्रेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों की 8 वीडियो अपलोड कर दी हैं। तो दोस्तों आप हमारे उन वीडियो को भी देख सकते हैं और आपके लिए रेगुलर ही इतने ही ऐसे ही अच्छे अच्छे क्वेश्चनों की वीडियो आती रहती हैं, तो आप इनसे भी अपनी फिजिक्स की तैयारी अच्छी कर सकते हैं। और भी अन्य चैनल है वहाँ से भी यदि आपको कंसेप्ट नहीं है तो कंसेप्ट भी क्लियर कर सकते हैं। और दोस्तों यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी दबा लें, जिससे कि नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको तुरंत ही मिल जाए। और शुरुआत करते हैं आज की इस वीडियो की, देखते हैं इसका पहला आज का पहला क्वेश्चन है, किसी कण का विस्थापन समय की तृतीय घात के समानुपाती है तो त्वरण समय के साथ किस प्रकार से परिवर्तित होगा। यानी दोस्तों आपको बताना है जो कोई कण है उसका जो विस्थापन है वो समय की तृतीय घात यानी टी क्यूब के समानुपाती है, तो हमें बताना जो एसिलरेशन होगा वो समय के साथ किस प्रकार से परिवर्तित होगा, चेंज होगा। तो दोस्तों हम जानते हैं जो हमारा त्वरण होता है उसका जो फॉर्मूला ये भी होता है विस्थापन अपॉन यानी समय की स्क्वायर यानी टी स्क्वायर होता है एक्स अपॉन टी स्क्वायर। तो यहाँ से अपन यदि इसको सोल्व करते हैं तो एक्स अपॉन जो टी स्क्वायर होती है वो हमारी समानुपाती हो जाएगी टी के, क्योंकि ये जो टी स्क्वायर को इधर ले जाएंगे दोबारा से टी क्यूब हो जाएगा। तो दोस्तों हम जानते हैं एक्स अपॉन अपॉन में टी स्क्वायर होता है वो त्वरण के इक्वल होता है, तो जो हमारा एसिलरेशन जो प्रोपोर्शनल हो जाएगा वो हो जाएगा टी के, यानी कि जो त्वरण हो जाएगा वो हमारा समय के समानुपाती हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी वाला, यानी ए प्रोपोर्शनल होगा समय के। अब आपके लिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो कणें ए तथा बी के विस्थापन समय ग्राफ सरल रेखाएं हैं जो समय एक्स के साथ क्रमशः 30 एवं 60 डिग्री के कोण बनाती हैं, तो इनके वेगों का अनुपात वी ए एवं वी बी होगा। यानी दोस्तों आपको दिया हुआ है कि कोई दो कण है ए एवं बी, उनके लिए जो विस्थापन समय ग्राफ है वो समय अक्ष के साथ क्रमशः यानी एक के लिए तीस डिग्री का और बी के लिए साठ डिग्री का कोण बना रहा है। तो आपको वी ए एवं वी बी यानी ए कण की वेलोसिटी एवं बी कण की जो वेलोसिटी है उनका अनुपात निकालना है। दोस्तों याद रखना, यदि आपको कोई भी यानी विस्थापन एवं समय के मध्य ग्राफ दी हुई हो तो ये जो ग्राफ होती है इसकी जो स्लोप होती है, ढाल होती है, वो हमारी वेलोसिटी को व्यक्त करती है। और हम जानते हैं कि जो ग्राफ होती है यदि वह अक्ष अक्ष के साथ यदि कोई थीटा कोण का यानी थीटा डिग्री का कोण बना रही है तो इसकी जो स्लोप होती है वो हमारी टेन थीटा होती है। तो यानी कि जो वी ए इक्वल टू जाएगा वो टेन थीटा ए के इक्वल टू जाएगा और जो वी बी इक्वल टू जाएगा वो टेन थीटा बी के इक्वल टू जाएगा, क्योंकि वी ए की ढाल हमें तीस डिग्री पे दी हुई है और वी बी की ढाल साठ डिग्री पे। तो यानी कि दोस्तों यहाँ पर थीटा का मान रखेंगे तो V A upon V B का मान हो जाएगा वो हमारा वी ए के लिए यानी थीटा तीस डिग्री है तो टेन तीस हो जाएगा और वी बी यानी बी के लिए थीटा का मान साठ डिग्री है तो यहाँ पर हो जाएगा टेन साठ डिग्री। दोस्तों हम जानते हैं जो टेन तीस डिग्री का मान होता है वो होता है वन अपॉन में रूट तीन और इसके बट्टे में हो जाएगा टेन साठ यानी इसका मान होता है रूट तीन। यदि इसको अपन सोल्व करते हैं तो इसका मान आ जाता है एक बट्टे तीन। यानी दोस्तों वी ए एवं बी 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 के मध्य जो रेशियो जाएगा वो हमारा प्राप्त हो जाएगा एक बट्टे तीन। तो यानी कि ए कण की वेलोसिटी एवं बी वेलो कण की जो वेलोसिटी का अनुपात हो जाएगा वो हो जाएगा एक अनुपात तीन, ऑप्शन नंबर डी वाला हो जाएगा हमारा राइट। अब आपके लिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, तारे का रंग इसकी किस राशि को अभिव्यक्त करता है? यानी कि दोस्तों हमारे जो तारे का यानी कि जो कलर होता है तो उसका जो कलर होता है वो कौन सी राशि को व्यक्त करता है वो हमें बताना है। दोस्तों याद रखना, जो तारे का जो रंग होता है वह जो हमारे सरफेस टेम्परेचर होता है यानी सतही ताप होता है उसको व्यक्त करता है। क्योंकि हम जानते हैं जो हमारा स्टीफन का नियम होता है, स्टीफन का नियम है वो हमें क्या कहता है कि जो टेम्परेचर होता है वो जो हमारी वेवलेंथ होती है उसके व्युत्क्रमानुपाती होती है। यानी कि दोस्तों हमारा जो तारा है जिस कलर का हमें दिखाई देता है और उस कलर की यदि वेवलेंथ अधिक है तो उसका जो सतह का टेम्परेचर होगा वो कम हो जाएगा। यदि तारा जिस कलर का दिखाई दे रहा है उस कलर की वेवलेंथ अधिक है तो दोस्तों यानी वेवलेंथ अधिक हो जाएगा तो उसका टेम्परेचर कम हो जाएगा। यदि कलर की जो वेवलेंथ है वो कम है तो जो टेम्परेचर हो जाएगा वो हमारा अधिक हो जाएगा। यानी कि जो तारे का रंग है दोस्तों वह किसको राशि को व्यक्त करता है, वो करता है सतही ताप को, यानी जो सरफेस का टेम्परेचर होता है उसको अभिव्यक्त करता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी वाला। अब आपके लिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायुमंडल में क्षोभ मंडल के ठीक ऊपर वाला क्षेत्र कहलाता है। यानी कि दोस्तों हमारा जो पृथ्वी के ऊपर जो वायुमंडल में जो यानी परतें पाई जाती हैं तो आपको बताना है कि जो हमारा क्षोभ मंडल होता है उसे ठीक ऊपर वाला जो मंडल होता है वो कौन सा मंडल होता है। तो दोस्तों याद रखना जो पृथ्वी के लिए जो सबसे नीचे वाला मंडल होता है वो होता है हमारा क्षोभ मंडल, और ठीक जस्ट इससे ऊपर जो वाला जो मंडल होता है सेकंड वाला, वो होता है हमारा समताप मंडल। और जो दोस्तों हमारा थर्ड मंडल होता है वो होता है हमारा मध्य मंडल, और जो हमारा लास्ट वाला मंडल होता है इसके ऊपर यानी चौथा, उसको अपन कहते हैं आयन मंडल। तो दोस्तों याद रखना, नीचे नीचे होता है क्षोभ, उसके ऊपर होता है समताप मंडल, उसके ऊपर होता है मध्य मंडल, और उसके मध्य होता है, उसके ऊपर होता है आयन मंडल। हमें पूछा गया है कि वायुमंडल में क्षोभ मंडल के ठीक ऊपर, यानी दोस्तों ये क्षोभ मंडल होता है, इसके ठीक ऊपर जो मंडल होता है वो होता है समताप मंडल। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी वाला। अब आपके लिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाश के विवर्तन एवं व्यतिकरण से स्पष्ट होता है। यानी कि दोस्तों हमारा जो प्रता यानी प्रकाश का जो व्यतिकरण यानी विवर्तन है एवं इसका जो व्यतिकरण होता है, ये दोस्तों कौन सी यानी प्रकाश की कौन सी प्रकृति को स्पष्ट करते हैं। तो याद रखना कि जो हमारा विवर्तन और व्यतिकरण होता है दोस्तों, यदि प्रकाश तरंग प्रकृति का होता है तभी हमारे यानी विवर्तन एवं व्यतिकरण संभव है। यानी जो विवर्तन और व्यतिकरण के लिए जो हमारी आवश्यकता होती है उसके लिए आवश्यकता होती है तरंग की। इस कारण दोस्तों विवर्तन एवं व्यतिकरण तरंग प्रकृति को यानी स्पष्ट करते हैं। बल्कि दोस्तों हमारा जो प्रकाश विद्युत प्रभाव है वह जो हमारा करता है वो प्रकाश की कण प्रकृति को स्पष्ट करता है। हम जानते हैं जो हमारा प्रकाश होती है वो उसकी डाई नेचर का होता है, यानी द्वि द्वि प्रकृति को होता है, एक प्रकृति होती है उसकी तरंग, एक होती है करण। तो दोस्तों हमारा जो प्रकाश का परावर्तन, अपवर्तन एवं विवर्तन और व्यतिकरण होते हैं वो प्रकाश का जो वेव नेचर होता है यानी तरंग प्रकृति को प्रदर्शित करते हैं। और बल्कि जो हमारी प्रकाश का यानी प्रकाश विद्युत प्रभाव एवं हमारा कॉम्पटन प्रभाव होता है, ये जो प्रभाव होते हैं वो हमारी जो क्वांटम प्रकृति होती है, नेचर इज क्वांटम यानी जो हमारी कण प्रकृति होती है उसको प्रदर्शित करते हैं। तो जो विवर्तन और व्यतिकरण हो जाएंगे उसके लिए हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वाला, ये तरंग प्रकृति को स्पष्ट करते हैं। अब आपके लिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसकी ज्योति दक्षता अधिक होती है। यानी दोस्तों आपको एक चालीस वाट का बल्ब दिया हुआ है, एक चालीस वाट की जो हमारी स्फुट दीप्ति नली होती है दोस्तों वो दी हुई है, इसको अपन बोलते हैं दोस्तों ट्यूबलाइट भी होती है वो भी। दोस्तों आपको बताना है कि किसकी ज्योति दक्षता अधिक होगी। दोस्तों याद रखना जो ज्योति दक्षता अधिक होती है वो स्फुट दीप्ति जो नली होती है उसकी अधिक होती है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वाला। यानी कि यदि आपको समान वोट पर यदि एक बल्ब दिया हुआ हो और एक स्फुट दीप्ति नली दी हुई हो तो उनके अंदर यदि आपको ज्योति दक्षता अधिक पूछे तो दोस्तों वो होती है स्फुट दीप्ति नली की। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वाला। अब आपके लिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, संकेत आवृत्ति को वाहक तरंग पर लादने की क्रिया को कहते हैं। यानी दोस्तों हमारी जो श्रव्य तरंगें या जो संकेत तरंगें होती है उनकी जो आवृत्ति होती है वो बहुत ही कम होती है। तो इनका जो दोस्तों संचरण होता है यानी कि है एक स्थान से दूसरे स्थान तक भेजना होता है दोस्तों, वो अपन नहीं भेज सकते हैं, क्योंकि इसको भेजने के लिए इनके संचरण के लिए आवृत्ति का मान अधिक होना चाहिए, यानी उच्च आवृत्ति की जो तरंगें होती है उनको ही अपन संचरित कर सकते हैं। तो दोस्तों ध्वनि तरंगों का संचरण के लिए क्या करते हैं कि उसके अंदर यानी उच्च आवृत्ति की तरंगें मिलाई जाती हैं, उसको अपन कहते हैं वाहक तरंगें। उच्च आवृत्ति की तरंगें मिलाई जाती हैं। तो ये मिलाने की जो प्रक्रिया होती है दोस्तों उसको कहते हैं अपन मॉड्यूलेशन। यानी कि जो हमारी संकेत तरंग होती है उसके अंदर यदि वाहक तरंग को जोड़ा जाता है तो ये जो प्रक्रिया कहलाती है वो हमारी कहलाती है मॉड्यूलेशन। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी वाला, यानी संकेत आवृत्ति को वाहक तरंग से लादने पर या उसे जोड़ने की जो क्रिया होती है वो हमारी मॉड्यूलेशन कहलाती है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अब आपके लिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सत्य कथन को चुनिए। यानी दोस्तों आपको बताना है कि चार कथन दिए हुए हैं उनमें से कौन सा सत्य कथन है। पहला कथन हमें दिया हुआ है कि पूर्ण तरंग दिष्टकारी में दोनों डायोड एकांतर क्रम में कार्य करते हैं। दूसरा कथन है पूर्ण तरंग दिष्टकारी में दोनों डायोड एक साथ काम करते हैं। पूर्ण तरंग दिष्टकारी व अर्ध तरंग दिष्टकारी में दक्षता समान होती है। पूर्ण तरंग दिष्टकारी द्विदिशी होती है। तो देखिए दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए वाला। यानी दोस्तों हमारे जो पूर्ण तरंग दिष्टकारी होती है उसके अंदर दो डायोड लगे होते हैं। तो दोस्तों वो किस प्रकार होती है, ये हमारा प्रत्यावर्ती स्रोत होता है। इस प्रकार ये किसी कुंडली से जुड़ा होता है और इसके सहारे एक और कुंडली होती है। उससे क्या होता है कि एक डायोड तो दोस्तों दोस्तों इस प्रकार से जुड़ा होता है और जो दूसरा डायोड होता है वो इस प्रकार से जुड़ा होता है, है ना। तो क्या होता है कि दोस्तों पहले तो इस वाले टर्मिनल पर यानी नेगेटिव होता है, इस वाले पर पॉजिटिव। तो इसमें तो क्या होता है दोस्तों, ये पहले वाला डायोड है ये तुम्हारा उत्क्रमाभिनति में होता है, ये अग्राभिनति में। तो एक बार तो ये कार्य करता है, फिर प्रत्यावर्ती धारा जो ही अपनी आवे यानी कि अपने जो सिरों को चेंज करती है, यह तो पॉजिटिव हो जाएगा और ये नेगेटिव। तो उस समय ये तो हमारा अग्र बायस में हो जाता है और ये पश्च बायस में। तो इस स्थिति में यह कार्य करता है, ये नहीं। तो दोस्तों ये दोनों क्या करते हैं कि एकांतर क्रम में कार्य करते हैं। पहले तो पहले वाला डायोड काम करेगा, फिर दूसरे वाला, फिर दूसरे चक्कर में क्या करता है कि पहले वाला नहीं करता और दूसरे वाला करने लग जाता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए वाला, यानी पूर्ण तरंग दिष्टकारी में दोनों डायोड एकांतर क्रम में कार्य करते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अब है नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि A cross B is equal to B cross A हो तो ए एवं बी के बीच कौन होगा। यानी दोस्तों आपको दिया हुआ है ए क्रॉस बी और बी क्रॉस ए बराबर हैं, तो ए एवं बी के बीच का कोण ज्ञात करना है कितना होगा। दोस्तों हम जानते हैं जो A cross B is equal to होता है वो माइनस के बी क्रॉस ए के इज इक्वल टू होता है। तो यहाँ से यदि अपन ए क्रॉस बी की जगह माइनस के बी क्रॉस ए रखते हैं तो हो जाएगा हमारा माइनस के B cross A is equal to हो जाएगा बी क्रॉस ए। यदि दोस्तों इन दोनों को एक से एक यानी साइड में लेकर जाते हैं दोनों टर्म्स को तो हमारा हो जाएगा two B cross A is equal to में प्राप्त होता है जीरो, यानी यदि इस वाले पद को इधर लेकर के जाएंगे तो इधर तो बच जाएगा जीरो, हो जाएगा two B cross A is equal to zero. हम जानते हैं दोस्तों यदि किसी दो राशियों का यदि क्रॉस मल्टीप्लाई दिया हुआ हो तो इसको अपन इस प्रकार से भी लिख सकते हैं बी ए साइन थीटा। यदि बी क्रॉस ए है तो इसको अपन लिख सकते हैं two B A sine theta, ये हमारा हो जाएगा जीरो। यानी कि दोस्तों में जो साइन थीटा का जो मान प्राप्त होता है वो जीरो के इक्वल टू प्राप्त होता है। तो यहाँ से अपन देखते हैं कि साइन थीटा के अंदर जो जीरो प्राप्त होता है वो एक तो थीटा की जीरो मान पर प्राप्त होता है और एक होता है पाई पर। तो यहाँ पर जो थीटा का मान होगा या तो हमारा जीरो जाएगा या हो जाएगा पाई। तो दोस्तों यहाँ पर हमें जीरो तो दिया नहीं हुआ है और पाई दिया हुआ है, तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर जाएगा वो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी वाला, यानी जो थीटा का मान हो जाएगा वो हो जाएगा पाई, क्योंकि A cross B is equal to दिया हुआ है बी क्रॉस ए। तो यदि अपन ए व बी के मध्य कोण निकालेंगे तो एक तो जीरो प्राप्त होता है, एक पाई। तो यहाँ पर हमें जीरो नहीं दिया हुआ है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी वाला। अब है नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि P cross dot Q, P vector dot Q vector is equal to P Q है तो पी तथा क्यू के बीच कौन होगा। यानी दोस्तों हमें दिया हुआ है कि पी और क्यू सदिश का जो डॉट मल्टीप्लाई है वो पी क्यू के बराबर है, यानी इन दोनों का जो मैग्नीट्यूड है उन दोनों के गुणनफल के बराबर है। तो हमें बताना है पी एवं क्यू के बीच कौन होगा। दोस्तों हम जानते हैं यदि किन्हीं दो राशियों का डॉट मल्टीप्लाई करते हैं तो उसका जो फॉर्मूला होता है वो इस प्रकार से लिखा जाता है पी क्यू कोस थीटा। यदि पी और क्यू का दो डॉट मल्टीप्लाई किया जा रहा है तो अपन इसको लिखेंगे पी क्यू कोस थीटा, लेकिन ये हमें दिया हुआ है ओनली पी क्यू। दोस्तों यदि इन दोनों के यदि अपन तुलना करते हैं तो इसके मल्टीप्लाई में एक मान सकते हैं, तो कोस थीटा का जो मान हमें प्राप्त होता है वो होता है एक। तो यहाँ से यदि अपन cos theta is equal to एक रखते हैं तो दोस्तों हम जानते हैं कोस के अंदर जो एक मान प्राप्त होता है वो theta is equal to zero पर प्राप्त होता है। तो इस क्वेश्चन के लिए जो P एवं Q के मध्य कोण हो जाएगा वो हो जाएगा जीरो डिग्री। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए वाला। दोस्तों इसी क्वेश्चन के साथ हमारा आज का वीडियो समाप्त होता है। आज के ये क्वेश्चन आपको कैसे लगे आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और दोस्तों यदि आप ऐसे ही अच्छे अच्छे क्वेश्चनों की सीरीज़ को रेगुलर रखना चाहते हैं दोस्तों आपको हमारा सपोर्ट करना होगा और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और इसको दोस्तों लाइक, वीडियो को भी लाइक करें। जय हिंद दोस्तों।